लेके चली गई पहली, अच्छा, उसने बोला कि आज मैं आपके करूंगा इंकर नहीं करने वाला हूँ, हाँ ठीक है तो करते रहते कार्तिका तो समय ओटोटी प्लेटफॉर्म नेटफिलिस पर जो की कार्तिकारियन अपनी मदर जो के साथ खूब इंज्वाई कर रहे हैं आप लोगों को बता दे माला तिवारी और कार्तिकारियन एक समय जो की खूब जो की तहलका मचा रहे हैं और इस समय चर्चा सबसे ज़्यादा कार्तिकारियन और उनकी माला तिवारी का है क्योंकि फर्स्ट टाइम जो की दे ग्रेट इंडियन कपिल शर्मा के शोव पर जो की कार्तिकारियन अपनी मदर को लेकर पहुँचे हैं आप लोगों को बता दे जो की इस साल उनकी रिलीज हुई फिलम जो की चंपेयन भी लोगों को बीच में काफी ज़्यादा पसंद के गई हैं और जो की फिलम को टूटी प्लैटफॉम पर भी रिलीज किया गया हैं और उटोटी का जो की आने वाला है ये show जो की बेहत खास है. दोस्तो आप लोगों को बता दें अगर आप लोगों कोई शोर देखना है फुल वीडियों देखनी है तो हम आप लोगों को बताएंगी कि आप लोग इसको कहां पर जाकर देख सकते हैं वैसे क्योंकि इसी कारちकारियन ऊंकी मा का स्वagश्त करते दिख रहे हैं।ric day के रहे हैं मैं इतना नर्वस कभी नहीं हुआ जितना आज हूँ। और वह हैं उनकी मा कहती हैं कि आज जो बोलोंगी सच बोलोंगी सच के सिवा कुछ नहीं बोलूँगी इस प्रोमो में कार्ति के मा उनकी कुमियां एक-uciones कर कर ककर कफिल के सामने गिनाती देख रही है और वो बताती है कि कार्ति एक बहुत जिद्धी है और बहुत खर्चेवाला है उन्होंने इंजिनियर में जुकी की है और यह जो कि इस पर कारतिकारियन किमा कहती हैं वो फीट पाट कर इंजिनियर खरवाया है वहीं आप लोगों को बता दे कारतिकारियन इसमें अपनी मदर को लेकर काफी चर्चा के विशे में बनी हुई है आप लोगों को बता दे एक लड़की आकर बताती है कि वो जो की फिजी योर्थेटर पिष्ट है और पर कारती किमा कहती है इसे भी जो की ये बिमारी है और इस भी दूसरी लड़की कहती है कि वो कभी कारती कारियन का फोन चेक नहीं करेंगी इस पर कार्तिकारियन कहते हैं डन है फिर जो हुआ जो हसने के लगते हैं और दागिरेट इंडियन कपिल शर्मा का शो जो की 22 तारीक को ही रिलीज हो चुका है जो लोगों को खुब पसंदा रहा है अगर आप लोगों को ये शो देखना है तो आप लोग नेट्स फिलिक्स प देखने को मिले वो वाकई काफी ना, काफी ला जबाब थे और वहाँ कहते हैं कि आज तक मैंने इतना जादा कभी नर्वस नहीं हुआ जितना वो दा ग्रेट इंडियन कपिल शर्मा के शो पर जो की वो अपने मा के साथ हुए और इसके बाद कपिल शर्मा और माला तिवा जो की कार्तिकारियन को लेकर कई सवाल पूशते हैं जनसे वो जबाब देते हैं। एंट्री किये तो लोगों को खूब पसंद आया और जो कि जब इसका प्रोमो वीडियो आया जिसमें देखा जा सकता है कि कारतियन की मा माला तिवारी जो कि कारतिय की खूब पॉल खोल रही हैं और फिलहाल यह सिर्फ जितने भी एफशोट हैं वो लोगों के बीच में काफी ज़्यादा पसंद किये जा रहे हैं आप लोगों को बदा दे कारतिकारियन इस समय जो कि सत्वे आसमान पर हैं क्योंकि उनकी फिलम चंदू चैंपेन ने बॉक्स आफिस पर अच्छा परदर्शन किया हैं और इस फिलम ने उन्हें कई पुरुषकार भी दिलाए हैं कारति कारतिकारियन अपनी मा माला कतिवारी के साथ थे और यहीं हसी का एक दजुकी दागा बन गया और जुकी कारतिकारियन की मा ने जुकी बेटे के बारे में बहुत दिल्चर्श बाते की और बताई कि ये भी साजा किया जब कारतिकारियन को उनकी पहली फिलम प्यार का जुक कि वह चाहती नहीं है कि कार्तिकारियन एक डॉक्टर बने उन्होंने बताया कि कार्तिक ने अपनी पहली फिल्म जो कि मिलने तक एक्टर बनने की इच्छा को सभी छेफाय रखा और ओडियंस में सफल होने पर उन्होंने रोते हुए अपनी मां को फोन किया और मालातिवारी उन्होंने बताया कि वह दूसरी तरफ से रो रही थी क्योंकि वह चाहती थी कि उनका बेटा पढ़ाई से बड़ा जो कि मुकाम हाशल करे और उन्होंने कहा जब उसने प्यार का पंचनामा का ओडिशन पास किया मुझे लगता था कि वह पढ़ाई कर रहा है क्योंकि वह खुश होई तो रो रही थी और तम मैं भी रो रही थी क्योंकि उसे फिलम मिल गई और वह डाक्टर नहीं बन सका उन्होंने यह बताया कि वह मुंबई इसलिए चली गई कर ताकि कारतिक अपनी इंजिनियर की पूरी कर सके और पूरी तरह बताया कि जब वह परिच्छा द लिए मेहनत करने पड़ी है और उन्होंने जो की प्रिंस्पल को भी बीच में बुलाया और यह भी पढ़े आप लोगों को बदा दें बहुत सारी बाते क्योंकि करतिकारियन की माने जो की बताया है इस कपिल शर्मा के शो में आप लोगों को बदा दें इस नए प्रोमो व प्रोब प्रोब पसंद आया और फिलहाल एक लड़की आकर बताती है कि वह जो की एक बीमारी का इलाज वो करती है और वो इसी का इलाज है इलाज करती है और उन्होंने जब कहा तो उनकी मम्मी ने बताया कि ये बीमारी जो की कार्थिकारियन को भी है हाला कि दोस्तों बीमारी का नाम है फिजियो थेरेपिष्ट आप लोगों को बदा दे उसी के डाक्टर आई और कार्थ को पहुंचे हैं तो रिके करने को स्वाइण करके बाइए कर steroids सब्सक्राइब को अपनी मज़क्र नियुक्त है उक्रिस्ट कर पर जो कार्थे काड against an果 अपनी Mother को लेकर पहुंचेएएं अप बदादे तो टूटी प्लैटफॉम पर भी रिलीज किया गया है लेकिन आप लोगों को बदादे तो टूटी पर दागरेट इंडियन कपिल्ट शो में जो की अगला नंबर था कार्थिकारियन और जो अपनी मां माला थिवारी के साथ नजर आये और जो कि इस शो का प्रोमो जब सामने आया जिसमें वो कार्थिक किमा उनके जम कर खिचाए कट डाली और पोटोटी का जो की आने वाला है ये शो जो कि बेहत खास है दोस्तों आप लोगों को बदादे अगर आप लोगों को ये शो देखना है फुल वीडियो देखनी है तो हम आप लोगों को बताए करेंगे कि आप लोग इसको कहां पर जाकर देख सकते हैं वैसे क्योंकि इसी एपशोट के साथ की इस सीजन खतम होने जा रहा है और इसी वज़ा से दागरेट इंडियन कपिल शर्मा का ये शो कफी चर्शा कभी से बना हुआ है इस नए प्रोमो वीडियो में कपिल शर्मा फिनाले एपशोट पर कारतिकारियन उनकी मा का स्वागत करते देख रहे हैं और इसी में कारतिकारियन कहे रहे हैं मैं इतना नर्वस कभी नहीं हुआ जितना आज हूँ और वह उनकी मा कहती हैं कि आज जो बोलूँगी सच बोलूँगी सच के सिवा कुछ नहीं उनकी जुकी कमिया एक-एक करकर कफिल के सामने गिनाति देख रही है और वो बताती है कि कारतिक बहुत जिद्धी है और बहुत खर्चे वाला है उन्होंने इंजीनियर में जुकी की है और यह जुकी इस पर कारतिकारियन की माध्यती है वो पीट पाट कर इंजीनियर खरवा वहीं आप लोगों को बता दे कारती कारियन इसमय अपनी मदर को लेकर काफी चर्चा के बिसे में बनी हुई है आप लोगों को बदा दे एक लड़की आकर बताती है कि वह जो की फिजी योर्ट तेटर पिष्ट है और पर कारती किमा कहती है इसे भी जो कि यह विमारी है और इस भी दूसरी लड़की कहती है कि वह कभी कारती कारियन का फोन चेक नहीं करेंगी इस पर कारती कारियन कहते हैं फिर जो हुआ जो हसने के लगते हैं अब दागिरेट इंडियन कपिल शर्मा का शो जो की 22 तारीक को ही रिलीज हो चुका है जो लोगों को पसंद आ रहा है अगर आप लोगों को ये शो देखना है तो आप लोग नेट्स प्लिक्स पर जाकर देख सकते हैं जहां पर हमें जवर्दस तरीके से देखने को मिल लहा है दाइर इंडिड ग्रेट इंडियन कपिल शर्मा का शो जब प्रोमो जबाया तो उसमें हमें कार्तिकारियन और माला सब्सक्राइब को लेकर कई सवाल पूषते हैं जिसकी जमकर तारीफ हो रही है और बॉक्स ऑफिस पर चंदू चंपेंच भी गई है और विजनस भी कर रही है और इस बीच कपिल शर्मा के शो पर यान यानि दागए ग्रेट इंडियन का फिल सरमा शोप पर जब कार्तिकारियन अपकी मदर के साथ एंट्री के तो लोगों को खुब पसंद आया और जो कि जब इसका प्रोमो वीडियो आया जिसमें देखा जा सकता है कि कार्तियन के माला तिवारी जो की कार्तिकी खुब पॉल खोल रही हैं और इस फिलम में उन्हें कई पुरुषकार भी दिलाए हैं कार्तिकारियन हाली में ही दागिरेट इंडियन का फिल सरमा में जब पहुंचे तो यह नेट्स तुलिस पर जो की कफिश के शोओ के जो की नवींतम सीजन का जो की अंतिन हर्फ शोड था और कार्तिकारियन अपनी मा पहली पिलम प्यार का जुक की पंच नामा मिली थी तो वह बहुत खुश थी आप लोगों को बता दे चंपू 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 है जो की चंदू चंपेंच फेक्षव यह तो लोगों को पसंद आई और कार्तिकारियन के माह माला ने बताया कि वह चाहती नहीं है कि कार्तिकारियन एग डॉक्टर बने नहीं बताया कि कार्तिक ने क्योंकि अपनी पहली पिलम जो कि मिलने तक अक्टर बनने की इच्छा सभी छिपायर रखा और ओडियन्स में सफल होने पर उन्होंने रोते हुए अपनी माँ को पौन किया और मालातिवारी ने बताया कि वह दूसरी तरफ से रो रही थी तुकि वह चाहते थी कि उनका बेटा पढ़ाई से बड़ा जो कि मुकाम हाशिर करे करणों ने कहा जब उसने प्यार का पंजनामा का ओडिशन पास किया मुझे लगता था कि वह पढ़ाई कर रहा है क्योंकि वह कई कारणों से जो की एटी केटी परिच्छा में फेल हो गया था और उसके बार कौन किया और रोते हुए कहा मम्मी मैंने ओडिशन पास कर लिया और मुझे फिलम मिल गई जब वह खुश होई तो रो रही थी और तम मैं भी रो रही थी क्योंकि उसे फिलम मिल गई और वह डाक्टर नहीं बन सका उन्होंने यह बताया कि वह मुंबई इसलिए चली गई कार्ट ता पढ़कर सुनाते थी और उन्होंने मजाग में कहा कि कार्टिक को अपनी पढ़ाई पूरी करने के लिए मेहनत करने पड़ी हैं और उन्होंने जो की प्रिंस्पल को भी बीच में बुलाया और यह भी पढ़े आप लोगों को बदा दे बहुत सारी बाते क्योंकि कार्टिक बातें जो की इस शो पर हुई हैं जो हमें देखने को मिल लहीं हैं इस पर पर करतिकारियन महासे कहते हैं कि उसक्तो पोजटिव बोल दो इसके बाद कपिल के शेट पर कुछ लड़किया भी आती हैं जो खुट को जो की पेशे बताती हैं और दरसल कार्टिक के मुमी को में कि फुलासा भी कर दिया है आप लोगों को बदा दे जो कि दा ग्रेट इंडिल कपिल शो में जब प्रोमो जब आया तो लोगों को पसंद आया और पिलहाल एक लड़की आकर बताती है कि वह जो की एक बिमारी का इलाज वो करती हैं और वह उन्होंने जब कहा तो उनकी मम कार्थिक आरियन को भी है आप लोगों को बदा दे उसी की डाक्टर आई और कार्थिक कार्थिक करने को तयार है इस समय ओटोटी प्लेटफॉर्म नेट फिलिस पर जो की कार्थिकारियन अपनी मदर जो के साथ खूब इंज्वाई कर रहे हैं आप लोगों को बदा दे माला तिवारी और कार्थिकारियन एक समय जो की खूब जो की तहलका मचा रहे हैं और इस समय चर्चा सबसे ज़्यादा कार्थिकारियन और उनकी मा माला तिवारी का है क्योंकि फर्स टाइम जो की दे ग्रेट इंडियन कपिल सर्मा के शोव पर जो की कार्थिकारियन अपनी मदर को लेकर पहुँचे हैं आप लोगों को बता दे जो की इस साल उनकी रिलीज हुई फिलम जो की चंपेन भी लोगों को बीच में काफी ज़्यादा पसंद के गई है और जो की फिलम को टूटी प्लैटफॉम पर भी रिलीज किया गया है और उटोटी का जो की आने वाला है ये शोड जो की बेहत खास है दोस्तों आप लोगों को बता दे अगर आप लोगों को ये शोड देखना है फुल वीडियो देखनी है तो हम आप लोगों को बताएंगी कि आप लोग इसको कहां पर जाकर देख सकते हैं वैसे क्योंकि इसी एफशोर्ट के साथ जो की इस सीजन खतम होने जा रहा है और इसी वज़ा से दा ग्रेट इंडियन कफिल शर्मा का ये शो काफी चर्शा का भी से बना हुआ है इस नए प्रोमो वीडियो में कफिल शर्मा फिनाले एफशोर्ट पर कारते कारियन उनकी मा का स्वागत करते दिख रहे हैं और इसी में कारते कारियन कह रहे हैं मैं इतना नर्वस कभी नहीं हुआ जितना आज हूँ और वह उनकी मा कहती है कि आज जो बोलूँगी सच बोलूँगी सच के सिवा कुछ नहीं बोलूँगी इस प्रोमो में कारतिक के मा उनकी कमिया एक एक करकर कपिल के सामने गिनाती देख रही है और वो बताती है कि कारतिक बहुत जिद्धी है और बहुत खर्चे वाला है उन्होंने इंजीनियर में जुकी की है और यह जुकी इस पर कारतिकारियन किमा कहती है वो फीट पाट कर इंजीनियर करवाया है वहीं आप लोगों को बता दे कारतिकारियन इसमय अपनी मदर को ले कि वह कभी कार्तिकारियन का phone check नहीं करेंगी, इस पर कार्तिकारियन कहते हैं, दन हैं फिर जो हुआ जो हसने के लगते हैं और दागुरेट इंडियन कपिल शर्मा का show जो की 22 तारीक को ही रिलीज हो चुका है जो लोगों को खूब पसंदा रहा है अगर आप लोगों को ये show देखना है तो आप लोग नेट्स फिलिक्स पर जाकर देख सकते हैं जहां पर हमें जवर्दस तरीके से देखने को मिल ला है। कार्टे कारियन को लेकर कई सबाल पूशते हैं जिन से जवर जबाब देते हैं आप लोगों को बता दे वाले डुक्टर कार्टे-कारियन के जो हाली में रिलीज हुई फिलम चंदू CHEMPM को लेकर काफी चर्चाएं की और इस मूवी में जो की पाहरशी मुरली पेड़ करों मे के साथ एंट्री किये तो लोगों को खूब पसंद आया और जो कि जब इसका प्रोमो वीडियो आया जिसमें देखा जा सकता है कि कार्तियन की मा माला तिवारी जो की कार्ति की खूब पोल खोल रही हैं और फिलहाल यह सिर्फ जितने भी एफशोट हैं वो लोगों के बीच मे काफी ज़्यादा पसंद किये जा रहे हैं आप लोगों को बदा दे कार्ति कारियन इस समय जो की सत्वे आसमान पर हैं क्योंकि उनकी फिलम चंदु चैंपेन ने बॉक्स आफिस पर अच्छा परदर्शन किया हैं और इस फिलम ने उन्हें कई पुरुषकार भी दिलाए है कार्ति कारियन हाली में ही दे गरेट इंडियन कपिल सरमाय में जब पहुंचे तो यह नेट्स पिलिस पर जो की कपिलिस के शो के जो की नवीनतम सीजन का जो की अंतिम एफशोर था और कार्ति कारियन अपनी मा मालाक तिवारी के साथ थे और यहीं हसी का एक दजो की दागा आप लोगों को बता दे चंदु चंपेन जब ठेटर में रिलीज हुई तो लोगों को पसंद आई और कार्थिकारियन की माँ माला ने बताया कि वह चाहती नहीं है कि कार्थिकारियन एक डॉक्टर बने उन्होंने बताया कि कार्थिक ने अपनी पहली फिलम जो कि मिलने तक एक्टर बनने की जो की इच्छा को सभी छेफाय रखा और ओडियंस में सफल होने पर उन्होंने रोते हुए अपनी मां को फोन किया और मालातिवारी ने बताया कि वह दूसरी तरफ से रो रही थी तुकि वह चाहती थी कि उनका बेटा पढ़ाई से बड़ा जो कि मुकाम और उन्होंने कहा जब उसने प्यार का पंजनामा का ओडिशन पास किया मुझे लगता था कि वह पढ़ाई कर रहा है क्योंकि वह कई कारणों से जो की एटी केटी परिच्छा में फेल हो गया था और उसके बार पौन किया और रोते हुए कहा मम्मी मैंने ओडिशन पास कर लिया और मुझे फिलम मिल गई जब वह खुश होई तो रो रही थी और तब मैं भी रो रही थी क्योंकि उसे फिलम मिल गई और वह डाक्टर नहीं बन सका उन्होंने यह बताया कि वह मुंबई इसलिए चली गई कार्थ ताकि कार्थिक अपनी इंजिनियर की पूरी कर सके और पूरी तरह बताया कि जब वह परिच्छा देने के लिए गाड़ी से जाता था तो वह उसे जोकी नोट्स पढ़कर सुनाते थी और उन्होंने मजाग में कहा कि कार्थिक को अपनी पढ़ाई पूरी करने के लिए मेहनत करने पड़ी है और उन्होंने जोकी प्रिंस्प और आप लोगों को बदा दे कई सारी बाते जो की इस शो पर हुई हैं जो हमें देखने को मिल लही हैं इस पर कार्तिकारियन मा से कहते हैं कि कुछ तो पोजिटिव बोल दो जिसके बाद कपिल के शेट पर कुछ लड़कियां भी आती हैं जो खुद को पेसे से डाक्टर बताती हैं और दरसल कार्तिक के मुम्मी को अपने बेटे के शादी के लिए डाक्टर बहु चाहिए जो उन्होंने खुलासा भी कर दिया है आप लोगों को बदादे जो की दा ग्रेट इनिल कपिल शो में जब प्रोमो जब आया तो लोगों को खुब पसंद आया और फिलहाल एक लड़की आकर बताती है कि वह जो की एक बिमारी का इलाज वो करती हैं और वो इसी का इलाज है कि वो विमारी है इस पर कार्थिक की मा कहती हैं कि इसे भी जुकि फिजियो फेडिया पिश्ट लगते रहते हैं और इससे बीज दूसरी लड़की कहती है कि वह कभए कार्थिक का फोन चे चेक नहीं करेगी कार्थिक कहते हैं डन का है क्योंकि फर्स्ट टाइम जो की दे ग्रेट इंडियन कपिल सर्मा के शोव पर जो की कार्तिकारियन अपनी मदर को लेकर पहुंचे हैं आप लोगों को बदा दे क्योंकि इस साल उनके रिलीज हुई फिलम जो की चंपेंट भी लोगों को बीच में काफी ज्यादा पसंद कार्तिक की मा उनके जम कर खिचाए कट डाली और पूटोटी का जोकी आने वाला है ये शोड की बहत खास हैं अगर आप लोगों को ये शोड देखना है फुल वीडियू देखनी है तो हम आप लोगों को बताएंगे कि आप लोग इसको कहां पर जाकर देख सकते हैं वैसे क चिनाले एपशोड पर कारतिकारियन उनकी मा का स्वागत करते दिख रहे हैं और इसे में कारतिकारियन कहे रहे हैं मैं इतना नर्वस कभी नहीं हुआ जितना आज हूं और वह उनकी मा कहती हैं कि आज जो बोलूंगी सच बोलूंगी सच के सिवा कुछ नहीं बोलूंगी इस उनकी जुकी कमिया एक एक करकर कफिल के सामने जिनाति देख रही है और वो बताती है कि कारतिक बहुत जिद्धी है और बहुत खर्चे वाला है उन्होंने इंजीनियर में जुकी की है और यह जुकी इस पर कारतिकारियन की माखेती है वो पीट पाट कर इंजिनियर खरवाया है वहीं आप लोगों को बता दे कारती कारियन इसमय अपनी मदर को लेकर काफी चर्चा के विसे में बनी हुई है आप लोगों को बदा दे एक लड़की आकर बताती है कि वह जो की फिजी योर्टेटर पिष्ट है और पर कारती किमा क में कहते हैं इसे भी जो की यह विमारी औरकर 52 कोई हो चुका है जो लोगों को Apa पसंदा रहा है आगर आप लोगों को ये शो देखना है तो आप लोग नट्तिन कर देख सकते हैं जहांपर हमें जवरदस तरीके से देखने को मिल लहा है दाइर इन्डेट इंड्यन कफिल शर्मा का शो जबेवे प्रोमो जबाया तो उसमें हमें कार्तिकारियन और माला-तिवारी का जो मस्ति वाले कफिल शर्मा और माला तिवारी जो की कार्थिकारियन को लेकर कई सवाल पूशते हैं जिनसे वह जवाब देते हैं आप लोगों को बता दे वालेवुड डेक्टर कार्थिकारियन की जो कि हाली में रिलीज हुई पिलम चंदू चैंपेन को लेकर काफी चर्चाएंगी और इस पर जब कार्थिकारियन अपकी मदर के साथ एंट्री के तो लोगों को खूब पसंद आया और जो कि जब इसका प्रोमो वीडियो आया जिसमें देखा जा सकता है कि कार्थिकारियन के माला तिवारी जो की कार्थिक की खूब पॉल खोल रही हैं और पिलहाल यह सब जितने भी एफशोट हैं वो लोगों के बीच में काफी ज़्यादा पसंद किये जा रहे हैं आप लोगों को बदा दे कार्थिकारियन इस समय जो की सत्वे आसमान पर हैं क्योंकि उनकी पिलम चंदू चैंपने बॉक्स आफिस पर अच्छा प्रदर्शन किया हैं और इस पिलम में उन्हें कई पुरुषकार भी दिलाएं हैं कार्थिकारियन हाली में ही दागिरेट इंडियन कफिल सर्माय में जब पहुंचे तो यह नेट्स तुलिस पर जो की कफिस के शो के जो की नवींतम सीजन का जो की अंतिन हर्फ शोट था और कार्थिकारियन अपनी मा मादा एक त प्यार का जोकी पंचनामा मिली ती तो वो बहुत ख़ुष थी आप लोगों बता दे चंतु चैंप पी 엔र यीज भी तो लोगों को फ़संद श्डूर को कमामाला ने बताया कि रहे चाहती नहीं है के आपे टोक्टर बनेूंने बताया कि कार्टिंग ने क्योंकि अपनी पहली फिल्म जो कि मिलने तक एक्टर बनने के जो कि इच्छा सभी छिपाय रखता और ओडियंस में सफल होने पर उन्होंने रोते हुए अपनी मां को पौन किया और मालातिवारी ने बताया कि वह दूसरी तरफ से रो रही ही तुकि वह चाहती थी कि उनका बेटा पहाई से बड़ा जो कि मुकाम हाशिल करे खरणों ने कहा जब उसने प्यार का पंचनामा का ओडिशन पास किया मुझे लगता था कि वो पढ़ाई कर रहा है तुकि वह कई कारणों से जो कि 80-80 परिच्छा में फेल हो गया था और उसके बार पॉन किया और रोते हुए कहा मम्मी मैंने पॉडिशन पास कर लिया और मुझे फिलम मिल गई जब वह खुश होई तो रो रही थी और तम मैं भी रो रही थी क्योंकि उसे फिलम मिल गई और वह डाक्टर नहीं बन सका उन्होंने यह बताया कि वह मुंबई इसलिए च क्योंकि नोट्स पढ़कर सुनाते थी और उन्होंने मजाग में कहा कि कारतिक को अपनी पढ़ाई पूरी करने के लिए मेहनत करने पड़ी हैं और उन्होंने जो की प्रिंस्पल को भी बीच में बुलाया और यह भी पढ़े आप लोगों को बता दें बहुत सारी बाते क्य सवागत की आता है और आप लोगों को बढ़ादे कई सारे बाते जो की इस शो पर हुई हैं जो हमें देखने को मिल लही हैं इस पर करतिकारियन मांसे कहते हैं कि कुछ लड़कें भी आती हैं जो खुद को जुकी पेसे से डाक्टर बताती हैं और दरसल कार्टिक के मुम्मी यह उन्होंने पुलासा भी कर दिया है आप लोगों को बदा दे जो कि दा गरेट इंडिल कपिल शो में जब प्रोमो जब आया तो लोगों को पसंद आया और पिलाहाल एक लड़की आकर बताती है कि वह जो की एक बिमारी का इलाज वो करती हैं और वह उन्होंने जब कहा तो उनकी ममी ने बताया कि यह बिमारी जो कि कारती कारियन को भी है हाला कि दोस्तों बिमारी का नाम है फीजियो थेरे पिश्ट आप लोगों को बदा दे उसी की डाक्टर आई और कारती कारियन को भी वो बिमारी है इस पर कारती के मां कहती है कि इसे भी जो की फीजियो थेरे पिश्ट लगते रहते हैं और इसे दूसरी लड़की कहती है कि बैख कभी कारतिक का फोन चेक नहीं करेगी तो कारतिक कहते हैं दन हैं मतलब लड़की से साधी करने को तयार हैं समय ओटोटी प्लेटफॉर्म नेट फिलिक्स पर जो कि कारते कारियन अपनी मदर जो के साथ खुब इंज्वाई कर रहे हैं आप लोगों को बदा दे माला तिवारी और कारते कारियन एक समय जो की खुब जो की तहलका मचा रहे हैं और इस समय चर्चा सबसे ज़्यादा कारते कारियन और उनकी मा माला तिवारी का है क्योंकि फर्स टाइम जो की दे ग्रेट इंडियन कपिल सर्मा के शोव पर जो की कारते कारियन अपनी मदर को लेकर पहुंचे हैं आप लोगों को बतादे जो कि इस साल उनकी रिलीज हुई फिलम जो की चमपैन भी लोगों को बीच में काफी ज़्यादा पसंद के गई है और जो की फिलम को टूटी प्लैटफॉम पर भी रिलीज किया गया है और उटोटी का जो की आने वाला है ये शोड जो की बेहत खास है दोस्तों आप लोगों को बता दे अगर आप लोगों को ये शोड देखना है फुल वीडियो देखनी है तो हम आप लोगों को बताएंगी कि आप लोग इसको कहां पर जाकर देख सकते हैं वैसे क्योंकि इसी एपशोट के साथ जो की इस सीजन खतम होने जा रहा है और इसी वज़ा से दा ग्रेट इंडियन कपिल शर्मा का ये शो काफी चर्शा का भी से बना हुआ है इस नए प्रोमो वीडियो में कपिल शर्मा फिनाले एपशोट पर कारते कारियन उनकी मा का स्वागत करते दिख रह हैं और इसी में कारते कारियन कर रहे हैं मैं इतना अनरवस कभी नहीं हुआ जर्श वह और वह उनकी मा कहती है कि आज जो बोलूंगी सच, के सिवा कुछ नहीं बोलूगी इस प्रोमो में कारतिक किमा उनकी जुकि कम्या एक एक करकर कपिल के सामने गिनाती देख रही है और वो बताती है कि कारतिक बहुत जिद्दी है और बहुत खर्चेवाला सुने हैं उन्होंने इंजीनियर में जुकी की चेक नहीं करेंगी इस पर कारती कारियन का फोन चेक नहीं करेंगी इस पर कार्तिकारियन कहते हैं डन है फिर जो हुआ जो हसने के लगते हैं और दागिरेट इंडियन कपिल शर्मा का शो जो की 22 तारीक को ही रिलीज हो चुका है जो लोगों को खूब पसंदा रहा है अगर आप लोगों को ये शो देखना है तो आप लोग नेट्स फिलिक्स प देखने को मिले वो वाकई काफी ना, काफी ला जबाब थे और वहाँ कहते हैं कि आज तक मैंने इतना जादा कभी नर्वस नहीं हुआ जितना वो दा ग्रेट इंडियन कपिल शर्मा के शो पर जो की वो अपने मा के साथ हुए और इसके बाद कपिल शर्मा और माला तिवा कारियन को लेकर कई सवाल पोछते हैं जिनसे वो जबाब देते हैं आप लोगोत को बता दे वाले बुडु डैक्टर कार्ते कारियन की जुकि हाली में रिलीज हुई फिलम चंदू चैमपo को लेकर काफी चर्चा है की और इस मुवी में जुकि पहार्शी मुर्ली पेटक के रोल में धाशू परफेमस किया जिसकी जम करतारी हो रही है और बॉक्स आफिस पर चंदू चंपेंच छा भी गई है और विजनस भी कर रही है और इस बीच कपिल सर्मा के शोपर यानि दा ग्रेट इंडियन कपिल सर्मा शोपर जब कारतिकारियन अपनी मदर के साथ एंट काफी ज़्यादा पसंद किये जा रहे हैं आप लोगों को बदा दे कारतिकारियन इस समय जोकी सत्वे आसमान पर हैं क्योंकि उनकी फिलम चंदू चेंपेंच ने बॉक्स आफिस पर अच्छा परदर्शन किया है और इस फिलम ने उन्हें कई पुरुषकार भी दिलाए है कारतिकारियन हाली में ही दा गरेट इंडियन कपिल सरमाय में जब पहुंचे तो यह नेट्स प्लिस पर जोकी कपिश के सो के जोकी नवीनतम सीजन का जोकी अंतिम एफशोर था और कारतिकारियन अपनी मा मालाक तिवारी के साथ थे और यहीं हसी का एक दजुकी दागा बन गया और जो की कार्थिकारियन की अमा ने जोकी बेटे के बारे में बहुत दिल्चस बाते की और बताई कि ये भी साजा किया जब कार्थिकारियन को उनकी पहली फिलम प्यार का जोकी पंजनामा मिली थी तो वो बहुत खुश थे आप लोगों को बतादे जो कि चंदु चेंपेन जब ठेटर में रिलीज होई तो लोगों को पसंद आई और कार्ति काडियन के मामाला ने बताया कि बहुत है चाहती नहीं है कि कार्तिकार्यन एक डॉक्टर बने उन्होंने बताया कि कार्टिंग ने अपनी पहली फिल्म जो कि मिलने तक एक्टर बनने की जो कि इच्छा को सभी छेपाय रखा और ओडियन्स में सफल होने पर उन्होंने रोते हुए अपनी मा को पौन किया और मालातिवारी ने बताया कि वह दूसरी तरफ से रो रही थी चुकि वह चाहती थी कि उनका बेटा पढ़ाई से बड़ा जो कि मुकाम हाशिल करे और उन्होंने कहा जब उसने प्यार का पंचनामा का ओडिशन पास किया मुझे लगता था कि वह पढ़ाई कर रहा है क्योंकि वह कई कारणों से जो कि 80-80 परिच्छा में फेल हो गया था और उसके बार पौन किया और रोते हुए कहा मम्मी मैंने ओडिशन पास कर लिया और मुझे फिलम मिल गई जब वह खुश होई तो रो रही थी और तम मैं भी रो रही थी क्योंकि उसे फिलम मिल गई और वह डाक्टर नहीं बन सका उन्होंने यह बताया कि वह मुंबई इसलिए चली गई कार्थ ताकि कार्थिक अपनी इंजिनियर की पूरी कर सके और पूरी तरह बताया कि जब वह परिच्छा देने के लिए गाड़ी से जाता था तो वह उसे जोकी नोट्स पढ़कर सुनाते थी और उन्होंने मजाग में कहा कि कार्थिक को अपनी पढ़ाई पूरी करने के लिए मेहनत करने पड़ी है और उन्होंने जोकि फ्रिंस्पल को भी बीच में बुलाया और ये भी पले आप लोगों को बदा दे बहुत सारी बाते यो कि करतिकारियन की माँने जोकि blas कर्ल्मा के शो में आप लोगों को बदा दे इस नए प्रोमो विडियो में कपिल सर्मा ने जो कि फिनाले एफशोट तर करतिक और उनकी मा का शानदास स्वागत किया है और आप लोगो को गता दे कई सारे बाते जो कि इस शो पर हुई हैं जो हमें देखने को मिल लही हैं इस पर करतिकारियन जब बहुत सारी मजाग हुई जब उनकी माद बोलने लगी तो इस पर कार्तिकारियन मा से कहते हैं कि कुछ तो पॉजेटिव बोल दो जिसके बाद कपिल के शेट पर कुछ लड़कियां भी आती हैं जो खुद को पेशे से डाक्टर बताती हैं और दरसल कार्तिक के मुम्मी को अपने बेटे के शादी के लिए डाक्टर बहु चाहिए जो उन्होंने जो कि खुलासा भी कर दिया है आप लोगों को बदा दे जो कि दा ग्रेट इनिल कपिल शो में जब प्रोमो जब आया तो लोगों को खूब पसंद आया और फिलहाल एक लड़की आकर बताती है कि वह जो की एक बिमारी का इलाज वो करती हैं और वह इसी का गद्राजयन को भी वो विमारी है इस पर कारथिक कम आए कि इससे भी वी जोन की तेरे पिश्ट लगते रहते हैं और इस बीच दूसरी लड़की कहती है कि वह कभी कारती का फान छिल्च महीं करेगी नहीं करेका रहेगी 네किन क्योंकि फर्स टाइम जो की दे ग्रेट इंडियन कपिल सर्मा के शोव पर जो की कारते कारियन अपनी मदर को लेकर पहुंचे हैं आप लोगों को बता दे क्योंकि इस साल उनके रिलीज हुई फिलम जो की चंपेन भी लोगों को बीच में काफी ज्यादा पसंद पी गई है औ और जो कि इस शो का प्रोमो जब सामने आया जिसमें वो कार्तिक की मां उनके जम कर खिचाए कट डाली और पोटोटी का जो की आने वाला है ये शो जो की बेहत खास हैं दोस्तों आप लोगों को बता दे अगर आप लोगों को ये शो देखना है फुल वीडियो देखनी है तो हम आप लोगों को बताएंगे कि आप लोग इसको कहां पर जाकर देख सकते हैं वैसे क्योंकि इसी एफशोट के साथ जो की इस सीजन खतम होने जा रहा है और इसी वज़ा से दा ग्रेट इंडियन कपिल सर्मा का ये शो काफी चर्शा कभी से बना हुआ है इस नए प्र करतिक की आप लोगों को बतादें एक लड़की आकर बताती है कि वह जो की फिजी योर थेटर पिष्ट है और पर कार्तिक किमा कहती है इसे भी जो कि ये विमारी है और इस भी दूसरी लड़की कहती है कि वह कभी कार्तिकारियन का फॉन चेक नहीं करेंगी इस पर कार्तिकारियन कहते हैं फिर जो हुआ जो हसने के लगते हैं अउदा गिर प्रोब्स तरीके से देखने को मिल लहा है दाइर इंडियन कपिल शर्मा का शो जब प्रोमो जबाया तो उसमें हमें करतिकारियन और माला तिवारी का जो मस्ती वाले अंदाज देखने को मिले वह वाकर काफि ना काफिला जवाब थे और वहाँ कहते हैं कि आज तक मैंने इत सब्सक्राइब करतिकारियन के जो कि हाली में रिलीज हुई पिलम चंदू चंपेन को लेकर काफी चर्चाएंगी और इस मोवी में जो की पहर्षी मुर्ली पेटकर के रोल में धाशू प्रफेंस किया जिसकी जमकर तारीफ हो रही है और बाक्स आफिस पर चंदू चंपेन च्छा भी गई है और विजनस भी कर रही है और इस बीच कफिल शर्मा के शोपर यानि दा गरेट इंडिन कफिल शर्मा शोपर जब कारतिकारियन अपकी मदर के साथ एंट्री के तो लोगों को खूब पसंद आया और जो कि जब इसका प्रोमो वीडियो आया जिसमें देख जा सकता है कि कारतियन के मार माला तिवारी जो की कारतिक की खुब पॉल खोल रही हैं और पिलहाल यह सब जितने भी एफशोट हैं वो लोगों के बीच में काफी जादा प्रसंद किये जा रहे हैं आप लोगों को बदा दे कारतिकारियन इस समय जो की सत्वे आसमान पर हैं क्योंकि उनकी पिलम चंदू चेंपएन ने बॉक्स आफिस पर अच्छा प्रदर्शन किया हैं और इस पिलम में उन्हें कई पुरुषकार भी दिलाए हैं कारतिकारियन हाली में ही दागिरेट इंडियन कभिल सर्माय में जब पहुंचे तो यह नेट्स तुलिस पर जो की क में बहुत दिल्चश्व बाते की और बताई किये भी साजा किया जब करते कारियन को उनकी पहली प्यार का जुकि पंचनामा मिली थी तो बहुत खुश थी आप लोगों को बता दे जो की चंदू चंपेंज टेटर में रिलीज हुई तो लोगों को पसंद आई और कार्तिक अपनी पहली पिल्म जो की मिलने तक एक्टर बनने के जो की इच्छा सभी छिपाय रखता और ओडियंस में सफल होने पर उन्होंने रोते हुए अपनी मां को पौन किया और मालातिवारी ने बताया कि वह दूसरी तरफ दूसरी तरफ से रो रही थी तुकि वह चाहते थी क उनका बेटा पहाई से बड़ा जो कि मुकाम हाशिर करें तरणों ने कहा जब उसने प्यार का पंजनामा का ओडिशन पास किया मुझे लगता था कि वह पढ़ाई कर रहा है क्योंकि वह कई कारणों से जो की एटी केटी परिच्छा में फेल हो गया था और उसके बार पौन किया और रोते हुए कहा मम्मी मैंने पास कर लिया और मुझे फिलम मिल गई जब वह खुश होई तो रो रही थी और तम मैं भी रो रही थी क्योंकि उसे फिलम मिल गई और वह डाक्टर नहीं बन सका उन्हों ने यह बताया कि वह मुंबई इसलिए चली गई कारतिक अपनी इंजिनियर्न की पूरी कर सके और पूरी तरह बताया कि जब वह पर इच्छा देने के लिए गारी से जाता था तो वह उसे जोकी नोट्स पढ़कर सुनाते थी और उन्होंने मजाग में कहा कि कार्थिक को अपनी पढ़ाई पूरी करने के लिए मेहनत करने पड़ी है और आप लोगों को बदा दे इस नहे प्रोमो वीडियो में कपिल शर्मा ने जो कि फिनाले एप शोट पर कार्टिक और उनकी मा का शांदासों की स्वागत किया और आप लोगों को बदा दे कई सारे बाते जो की इस शो पर हुई हैं जो हमें देखने को मिल लही हैं इस पर मा से कहते हैं कि कुछ तो पोजिटिव बोल दो इसके बाद कपिल के शेट पर जो कि कुछ लड़किया भी आती हैं जो खुद को जो की पेसे से डाक्टर बताती हैं और दरसल कार्टिक के मुमी को अपने बेटे की शादी के लिए डाक्टर बहु चाहिए जो उन्होंने जो कि फुलासा भी कर दिया है आप लोगों को बदा दे जो कि दा गरेट इनिल कपिल शो में जब प्रोमो जबाया तो लोगों को पसंद आया और पिलहाल एक लड़की आकर बताती है कि वह जो की एक बिमारी का इलाज वो करती हैं और वह उन्होंने जब कहा तो उनकी ममी ने बताय कि यह बिमारी जो कि कार्तिकारियन को भी है हाला कि दोस्तों बिमारी का नाम है त्रीजियो थेरे पिश्ट आप लोगों को बदा दे उसी की डाक्टर आई और कार्तिक कार्तिक करने को तयार हैं समय ओटोटी प्लेटफॉर्म नेट फिलिक्स पर जो कि कार्तिकारियन अपनी मदर जो के साथ खूब इंज्वाई कर रहे हैं आप लोगों को बदा दे माला तिवारी और कार्तिकारियन एक समय जो की खूब जो की तहलका मचा रहे हैं और इस समय चर्चा सबसे ज़्यादा कार्तिकारियन और उनकी मा माला तिवारी का है क्योंकि फर्स टाइम जो की दे ग्रेट इंडियन कपिल सर्मा के शो पर जो की कार्तिकारियन अपनी मदर को लेकर पहुंचे हैं आप लोगों को बदा दे जो की इस साल उनकी रिलीज हुई फिलम जो की चंपेन भी लोगों को बीच में काफी जादा पसंद के गई है और जो की फिलम को टूटी प्लैटफॉम पर भी रिलेज किया गया है लेकिन आप लोगों को बता दे टूटी पर दा ग्रेट इंडियन कपिल शो में जो की अगला नमबर था कारतिकारियन और जो अपनी मा माला थिवारी के साथ नजर होना है फुल वीडियो देखनी है तो हम आप लोगों को बताएंगी कि आप लोग इसको कहां पर जाकर देख सकते हैं वैसे क्योंकि इसी एपशोट के साथ जो की इस सीजन खतम होने जा रहा है और इसी वज़ा से दा ग्रेट इंडियन कपिल शर्मा का ये शो काफी चर्श बोलूँगी सचके सिवा कुछ नहीं बोलूँगी इस प्रोमो में कारतिक किमा उनकी कमियां एक-एक करकर कपिल के सामने गिनाति देख रही हैं और वो बताती है कि कारतिक बहुत जिद्दी है और बहुत खर्चे वाला है उन्होंने इंजीनियर में जुकी की है और यह एक लड़की आकर बताती है कि वो जो की फिजी योर थेटर पिष्ट है और पर कारती किमा कहती है इसे भी जो की ये बिमारी है और इस भी दूसरी लड़की कहती है कि वो कभी कारती कारियन का फोन चेक नहीं करेंगी इस पर कारती कारियन कहते हैं डन है फिर जो हुआ जो हसन जहाँ पर हमें जबर्दस तरीके से देखने को मिल ला है गरेट इंडियन कपिल शर्मा का शो जब इप परोमो जब आया तो उसमें हमें कार्तिकारियन और माला तिवारी का जो मस्ती वाले अंदाज देखने को मिले वो वाकए काफी ना काफी ला जबाब थे और वहां कहते ह कि आज तक मैंने इतना जादा कभी नर्वस नहीं हुआ जितना वो दा ग्रेट इंडियन कपिल शर्मा के शोव पर जो की वो अपने मा के साथ हुए और इसके बाद कपिल शर्मा और माला तिवारी जो की कार्थिकारियन को लेकर कई सवाल पूछते हैं जिनसे वो जबाब दे आप लोगों को बता दे वाले वो डेक्टर कार्थिकारियन के जो की हाली में रिलीज हुई फिलम चंदू चेंपेन को लेकर काफी चर्चा आएंगी और इस मूवी में जो की पहरशी मुरली पेटकर के रोल में धाशू परफेमेंस किया जिसकी जम करतारी हो रही है और बिजनस भी कर रही है और इस बीच कफिल सर्मा के शोपर यानि दा ग्रेट इंडियन कफिल सर्मा शोपर जब कार्थिकारियन अपनी मदर के साथ एंट्री किये तो लोगों को खूब पसंद आया और जो कि जब इसका प्रोमो वीडियो आया जिसमें देखा जा सकता है कि का माला तिवारी जो कि कार्थिक की खूब पॉल खोल रही है और फिलाहाल यह सिर्फ जितने भी एफशोट हैं वो लोगों के बीच में काफी ज़्यादा पसंद किये जा रहे हैं आप लोगों को बदा दे कार्थिकारियन इस समय जो कि सत्वे आसमान पर हैं क्योंकि उनकी फिलम चंदू चैंपएन ने बॉक्स आफिस पर अच्छा परदर्शन किया हैं और इस फिलम ने उन्हें कई पुरुषकार भी दिलाए हैं कार्थिकारियन हाली में ही दे ग्रेट इंडियन कपिल सरमाय में जब पहुँचे तो यह नेट्स फिलिस पर जो कि कपिलिस के शो के जो की नवीनतम सीजन का जो की अंतिम एफशोड था और कार्थिकारियन अपनी मा मालाक दिवारी के साथ थे और यहीं हसी का एक दजुकी दागा बन गया और जुकी कार्थिकारियन की मा ने जुकी बेटे के बारे में बहुत दिल्चर्श बाते की और बताई कि ये भी साजा किया जब कार्थी कारियन को उनकी पहली फिलम प्यार का जो कि पंच नामा मिली थी तो वो बहुत खुश थी आप लोगों को बता दे चंदू चेंपेंज जब ठेटर में रिलीज होई तो लोगों को पसंद आई और कार्थिकारियन की मा माला ने बताया कि वह चाहती नहीं है कि कार्थिकारियन एक डॉक्टर बने उन्होंने बताया कि कार्थिक ने जो कि अपनी पहली फिलम जो कि मिलने तक एक्टर बनने की जो कि इच्छा को सभी छेफाय रखा और ओडियंस में सफल होने पर उन्होंने रोते हुए अपनी माग को फोन किया और मालातिवारी ने बताया कि वह दूसरी तरफ से रो रही थी चुकि वह चाहती थी कि उनका बेटा पढ़ाई से बड़ा जो कि मुकाम हाशिल करे और उन्होंने कहा जब उसने प्यार का पंजनामा का ओडिशन पास किया मुझे लगता था कि वो पढ़ाई कर रहा है क्योंकि वह कई कारणों से जो कि 80-80 परिच्छा में फेल हो गया था और उसके बार फोन किया और रोते हुए कहा ममी मैंने ओडिशन पास कर लिया और मुझे फिलम मिल गई जब वह खुश होई तो रो रही थी और तम मैं भी रो रही थी क्योंकि उसे फिलम मिल गई और वह डाक्टर नहीं बन सका उन्होंने यह बताया कि वह मुंबई इसलिए चली गई कार्थिक अपनी इंजिनियर की पूरी कर सके और पूरी तरह बताया कि जब वह परिच्छा देने के लिए गाड़ी से जाता था तो वह उसे जोकी नोट्स पढ़कर सुनाते थी और उन्होंने मजाग में कहा कि कार्थिक को अपनी पढ़ाई पूरी करने के लिए मेहनत करने पड़ी है और उन्होंने जोकी प्रिंस्पल को भी बीच में बुलाया ये भी पढ़ने आप लोगों को बता दे बहुत सारी बाते युक़ करतिकारियन की मां ने जोकि बताया है इस कपिल subscribe के शो में आप लोगों को बदा दे इस नए प्रोमो वीडियो में कपिल शर्मा ने जो कि फिनाले अप शोट पर कारतिक और उनकी मा का शांदास जो कि स्वागत किया है और आप लोगों को बदा दे कई सारे बाते जो कि इस शोपर हुई हैं जो हमें देखने को मिल लही हैं इस पर कारतिकारियन जब बहुत सारी मजा कोई जब उनकी मा बोलने लगी तो इस पर कारतिकारियन मा से कहते हैं कि कुछ तो पोजेटिव बोल दो जिसके बाद कपिल के शेट पर जो कि कुछ लड़कियां भी आती हैं जो खुद को जो कि पेसे से डाक्टर बताती हैं और दरसल कार्थिक के मुम्मी को अपने बेटे के शादी के लिए डाक्टर बहु चाहिए जो उन्होंने जो कि खुलासा भी कर दिया है आप लोगों को बदा दे जो कि दा ग्रेट इनिल कपिल शो में जब प्रोमो जब आया तो लोगों को खुब पसंद आया और फिलहाल एक लड़की आकर बताती है कि वह जो कि एक बिमारी का इलाज वो करती है और वो इसी का इलाज है इलाज करती है और उन्होंने जब कहा तो उनकी मम्मी ने बताय कि ये बिमारी जो कि कार्थिकारियन को भी है हाला कि दोस्तों विमारी का नाम है फीजियो थेरेपिष्ट आप लोगों को बदा दे उसी के डाक्टर आई और कार्तिकारियन को भी वो विमारी है इस पर कार्तिक के मा कहती हैं कि इसे भी जुकी फीजियो थेरेपिष्ट लगते रहते हैं और इसे बीज दूसरी लड़की क कहती है कि भई कभी कार्तिक का फोन चेक नहीं करेगी तो कार्तिक कहते हैं डन हैं मतलब लड़की से साधी करने को तयार हैं मदर जुके साथ खूब इन्ज़ाय कर रहे हैं आप लोगों को गला दे माला तिभारी और कार्टे कार्यान एक समय जो की खूब जो की तो की तहल का मचा रहे हैं और इस समय चर्छा सबसे ज़ादा कार्टे कार्यान और उनकी माम lid तिभारी का है क्योंकि फर्स टाइम जो की दे ग्रेट इंडियन कपिल सर्मा के शोव पर जो की कारते कारियन अपनी मदर को लेकर पहुंचे हैं आप लोगों को बता दे जो कि इस साल उनके रिलीज हुई फिलम जो की चैमटेन भी लोगों को बीच में काफी ज़्यादा पसंद पी गई है और जो की फिलम को टूटी प्लैटफॉम पर भी रिलेज किया गया है और पोटोटी का जो की आने वाला है ये शो जो की बेहत खास हैं दोस्तों आप लोगों को बता दे अगर आप लोगों को ये शो देखना है फुल वीडियो देखनी है तो हम आप लोगों को बताएंगे कि आप लोग इसको कहां पर जाकर देख सकते हैं वैसे क्योंकि इसी एफशोट के साथ उकी इस सीजन खतम होने जा रहा है और इसी वज़ा से दा ग्रेट इंडियन कफिल सर्मा का ये शो काफी चर्शा का भी से बना हुआ है इस ने प्रोमो वीडियो में कफिल सर्मा फिनाले एपशोट पर कारतिकारियन उनके मा का स्वागत करते देख रहे हैं और इसी में कारतिकारियन कहए रहे हैं मैं इतना और्वस कभी नहीं हुआ जितना आज हूँ और वहें उनकी मा कहती हैं कि आज जो बोलूँगी, सच बोलूँगी, सच के सिवा कुछ नहीं बोलूँगी इस प्रोमो में कारतिक के मा उनकी जुकी कमियां एक एक करकर कफिल के सामने जिनातی देख रही हैं और वो बताती है कि कारतिक बहुत जिद्धी है और बहुत खर्चे वाला है उन्होंने engineer में जुती की है और यह क्योंकि इस पर कारतिक रियन किमा कहती है वो पीयट पाटकर engineer खरवाया है वहीं आप लोगों को बता दे कारती कारियन इस समय अपनी मदर को लेकर काफी चर्चा के विसे में बनी हुई है आप लोगों को बता दे एक लड़की आकर बताती है कि वह जो की फिजी योर थेटर पिष्ट है और पर कारती किमा कहती है इसे भी जो की ये विमारी है को चैट चैक nee करेंगी इस पर कार्ति कारियन कहते हैं टन है और दा गृत ? पिल शर्मा का शो पूब पसंद आ रहा है नहीं पर हमें सहर्थ और देखने को आएगे लिए की चारी से जाकर की आघए ऐıllista बूँरत गजा खुब आ необходимо माला तिवारी का जो मस्ती वाले अंदाज देखने को मिले वह वाकर काफी ना काफी ला जवाब थे और वहां कहते हैं कि आज तक मैंने इतना जादा कभी नर्वस नहीं हुआ जितना वह ग्रेट इंडियन कपिल शर्मा के शोव पर जो कि वो पने मां के साथ हुए और इसके कोमी में जोकी पहर्शी मुरली पेटकर के रोल में धाशु पर्फेंस किया जिसकी जम करतारी हो रही है और बॉक्स आफिस पर चंदू चंपेंच छा भी गई है और विजनस भी कर रही है और इस बीज कभिल शर्मा की शोव पर यानि दा ग्रेट इंडिन कभिल शर्मा शो जितने भी एफशोट हैं वो लोगों के बीच में काफी ज़्यादा पसंद किये जा रहे हैं आप लोगों को बदा दे कार्तिकारियन इस समय जोकी सत्वे आस्मान पर हैं क्योंकि उनकी फिलम चंदू चैंपेंट ने बॉक्स आफिस पर अच्छा प्रदर्शन किया है और में उन्हें कई फुर्षकार भी दिलाएं हैं कार्तिकारियन हाली में ही डागरीट इंडियन कभिल सर्माय में जब पहुंचे तो यह नेट्स पर जोकी कफिस्ट के जोकी नवींतम सीजन का जोकी अंतिम अप्शोट था और कार्तिकारियन अपने मां मालाक दिवारी के साथ थे और यहीं हसी का एक दजोकी दागा बन गया और जोकी कार्तिकारियन के मां ने जोकी बेटे के बारे में बहुत दिल्चश्च बाते की और बताई कि ये भी साधा किया जब कार्तिकारियन को उनकी पहली फिलम प्यार का जोकी पंच नामा मिली थी तो वह बहुत खुश करंष्किन आप लोगों को सब्सक्राइव करें के पने पैर दोक्तर बने के और आप लोगोंको बदाए जो की सब्सक्राइब इस फिलम को सभी değil यथा लगा और और ऊडिये में शपल उन्होंने रोते हुए अपनी मान को फोन किया और मालातिवारी ने बताया कि वह दूसरी तरफ दूसरी तरफ से रो रही थी तुकि वह चाहती थी कि उनका बेटा पढ़ाई से बड़ा जो कि मुकाम हाशिव करे और उन्हों ने कहा जब उसने त्यार का पंजनामा का ओडिशन पास किया मुझे लगता था कि वह पास कर लिया और मुझे फिलम मिल गई जब वह खुश होई तो रो रही थी और तम मैं भी रो रही थी क्योंकि उसे फिलम मिल गई और वह डाक्टर नहीं बन सका उन्होंने यह बताया कि वह मुंबई इसलिए चली गई का ताकि कार्थिक अपनी इंजीनियर की पूरी कर सक करते थी और उन्होंने मजाग में कहा कि कार्थिक को अपनी पढ़ाएं पूरी करने के लिए मेहनत करने पड़ी हैं और उन्होंने जो की प्रिंस्पल को भी बीच में बुलाया और यह भी पढ़े आप लोगों को बदा दे बहुत सारी बाते क्योंकि कार्थिकारियन की मान में देखने को मिल लही हैं इस पर कार्थिकारियन जब बहुत सारी मजा को यद उनकी मा बोलने लगी तो इस पर कार्थिकारियन मा से कहते हैं कि कुस तो पॉजिटिव बोल दो इसके बाद कपिल के शेट पर जो कुछ लड़किया भी आती हैं जो खुद को जो की पेसे से और दरसल कार्थिक के मुमी को अपने बेटे की शादे के लिए डाक्टर बहु चाहिए जो उन्होंने क्योंकि फुलासा भी कर दिया है आप लोगों को बता दे जो कि दा गिरेट इंडिल कपिल शो में जब प्रोमो जबाया तो लोगों को पसंद आया और पिलहाल एक लड थेरे पिष्ट आप लोगों को बता दे उसी के डाक्टर आई और कार्थिकारियन को भी वो बिमारी है इस पर कार्थिक के मा कहती हैं कि इसे भी जुकी फ्रीजियो थेरे पिष्ट लगते रहते हैं और इसे दीज दूसरी लड़की कहती है कि बहु कभी कार्थिक का फोन च चेक नहीं करेगी तो कारतिक कहते हैं डन हैं मतलब भी लड़की से साधी करने को तयार हैं समय ओटोटी प्लेटफॉर्म नेट फिलिक्स पर जो की कारतिकारियन अपनी मदर जो के साथ खुब इंज्वाई कर रहे हैं आप लोगों को बता दे माला तिवारी और कारतिकारियन एक समय जो की खूब जो की तहलका मचा रहे हैं और इस समय चर्चा सबसे ज़्यादा कारतिकारियन और उनकी मा माला तिवारी का हैं क्योंकि फर्स्ट टाइम जो की दे ग्रेट इंडियन कपिल सर्मा के शोव पर जो की कारते कारियन अपनी मदर को लेकर पहुंचे हैं आप लोगों कूझा दे जो कि इस साल उनकी रिलीज हुई फिल्म जो की चंपेन भी लोगों को बीच में काफी ज्यादा पसन्द के गई है और जो की फिल्म को टूटी प्लैटफॉम पर भी रिलीज किया गया है और उटोटी का जो की आने वाला है ये शोड जो की बेहत खास है दोस्तों आप लोगों को बता दे अगर आप लोगों को ये शोड देखना है फुल वीडियो देखनी है तो हम आप लोगों को बताएंगी कि आप लोग इसको कहां पर जाकर देख सकते हैं वैसे क्योंकि इसी एफशोट के साथ जो की इस सीजन खतम होने जा रहा है और इसी वज़ा से दा ग्रेट इंडियन कफिल शर्मा का ये शो काफी चर्शा कभी से बना हुआ है इस नए प्रोमो वीडियो में कफिल शर्मा फिनाले एफशोट पर कारतिकारियन उनकी मा का श्वागत करते दिख रहे हैं और इसी में कारतिकारियन कहरे हैं मैं इतना नर्वस कभी नहीं हुआ जितना आज हूँ और वह उनकी मा कहती हैं कि आज जो बोलूँगी सच बोलूँगी सच के सिवा कुछ नहीं बोलूँगी इस प्रोमो में कारतिक के मा उनकी कमिया एक एक करकर कपिल के सामने गिनाती देख रही हैं और वो बताती है कि कारतियक बहुत जिद्धी है और बहुत खर्चे वाला है उन्होंने इंजीनियर में जुकी की है और यह जुकी इस पर कारतिकारियन किमा कहती है वो फीट पाट कर इंजीनियर करवाया है वहीं आप लोगों को बता दे कारतिकारियन इसमें अपनी मदर को लेकर काफी चर्चा के विशे में बनी हुई हैं आप लोगों को बदा दे एक लड़की आकर बताती है कि वो जो की फिजी योर थेटर पिष्ट है और पर कारतिक किमा कहती है इसे भी जो की ये बिमारी है और इस भी दूसरी लड़की कहती है कि वो कभी कारतिकारियन का फोन नहीं करेंगी इस पर कार्तिकारियन कहते हैं दन है फिर जो हुआ जो हसने के लगते हैं और दागरेट इंडियन कपिल शर्मा का शो जो की 22 तारीक को ही रिलीज हो चुका है जो लोगों को खुब पसंदा रहा है अगर आप लोगों को ये शो देखना है तो आप लोग नेट्स फिलिक्स पर जाकर देख सकते हैं जहांपर हमें जवर्दस तरीके से देखने को मिल ला है दाइर इंडियन कपिल शर्मा का शो जब प्रोमो जब आया तो उसमें हमें कार्तिकारियन और माला तिवारी का जो मस्ती वाले अंदाज देखने को मिले वो वाक़ी काफी ना, काफी ला जबाब थे और वहाँ कहते हैं कि आज तक मैंने इतना जादा कभी नर्वस नहीं हुआ जितना वो दा ग्रेट इंडियन कपिल शर्मा के शो पर जो की वो अपने मा के साथ हुए और इसके बाद कपिल शर्मा और माला तिवारी जो की कार्थिकारियन को लेकर कई सवाल पूछते हैं जिनसे वो जबाब देते हैं आप लोगों को बता दे वाले वो डेक्टर कार्थिकारियन की जो की हाली में रिलीज हुई फिलम चंदू चेंपेन को लेकर काफी चर्चा आएंगी और इस मूवी में जो की पहरशी मुरली पेटकर के रोल में धाशू परफेमेंस किया जिसकी जम करतारी हो रही है और बॉक्स आफिस पर चंदू चंपेन च्छा भी गई है और विजनस भी कर रही है और इस बीच कफिल सर्मा के शोपर यानि दा ग्रेट इंडियन कफिल सर्मा शोपर जब कारतिकारियन अपनी मदर के साथ एंट्री के तो लोगों को खूब पसंद आया और जो कि जब इसका प्रोमो विडियो आया जिसमें देखा जा सकता है कि कारतियन की मा माला तिवारी जो कि कारतिकी खूब पॉल खोल रही है और फिलहाल यह सिर्फ जितने भी एफशोट हैं वो लोगों के बीच में काफी ज़्यादा पसंद किये जा रहे हैं आप लोगों को बदा दे कारतिकारियन इस समय जो कि सत्वे आसमान पर हैं क्योंकि उनकी फिलम चंदू चैंपएन ने बॉक्स आफिस पर अच्छा परदर्शन किया हैं और इस फिलम ने उन्हें कई पुरुषकार भी दिलाए हैं कारतिकारियन हाली में ही दा ग्रेट इंडियन कपिल सरमाय में जब पहुंचे तो यह नेट्स फिलिस पर जो कि कपिलिस के शो के जो की नवीनतम सीजन का जो की अंतिम एफशोर था और कारतिकारियन अपनी मा मालाक तिवारी के साथ थे और यहीं हसी का एक दजो की दागा बन गया और जो की कार्थिकारियन की मा ने बेटे के बारे में बहुत दिल्चश बाते की और बताई कि ये भी साजा किया जब कार्थिकारियन को उनकी पहली फिल्म प्यार का जो की पंचनामा मिली थी तो वो बहुत खुश थी आप लोगों को बतादे चंदु चंपेन जब इक्टर में रिलीज होई तो लोगों को पसंद आई और कार्थीकारियन की माना ने बताया कि वह चाहती नहीं है कि कार्थीकारियन एक डॉक्टर बने नहोंने बताया कि कार्थी ने तुकि अपनी पहली फिल्म जोकि मिलने तक एक्टर बनने की इच्छा को सभी छेफायर पढ़ाई से बड़ा जो कि मुकाम हाशिल करे और उन्होंने कहा जब उसने प्यार का पंजनामा का ओडिशन पास किया मुझे लगता था कि वो पढ़ाई कर रहा है क्योंकि वह कई कारणों से जो कि 80-80 परिच्छा में फेल हो गया था और उसके बार फोन किया और रोते हुए कहा ममी मैंने ओडिशन पास कर लिया और मुझे फिलम मिल गई जब वह खुश होई तो रो रही थी और तम मैं भी रो रही थी क्योंकि उसे फिलम मिल गई और वह डाक्टर नहीं बन सका उन्होंने यह बताया कि वह मुंबई इसलिए चली गई कार्थ ताकि कार्थिक अपन पढ़कर सुनाते थी और उन्होंने मजाग में कहा कि कार्थिक को अपनी पढ़ाई पूरी करने के लिए मेहनत करने पड़ी हैं और उन्होंने जो कि प्रिंस्पल को भी बीच में बुलाया और यह भी पढ़े आप लोगों को बदा दे बहुत सारी बाते जो कि कार्थिकार इस शोग पर हुई हैं जो हमें देखने को मिल लःही हैं। तो इसे बाद कार्तिकारियन महां funding में कैते हैं कि कुछ तो positive बोल दो। उतरह जो को चुछ लड़किया भी आती हैं। जो खुद को पेसे से डाक्टर बताती हैं और दर्सल कार्तिक की मुम्मी को अपने बेटे के शादी के लिए डाक्टर बहु चाहिए जो उन्होंने जो कि खुलासा भी कर दिया है आप लोगों को बदा दे जो कि दा ग्रेट इनिल कपिल शो में जब प्रोमो जब आया तो लोगों को खुब पसंद आया और फिलहाल एक लड़की आकर बताती है कि वह जो कि एक बिमारी का इलाज वो करती है और वो इसी का इलाज है इलाज करती है और उन्होंने जब कहा तो उनकी मम्मी ने बताय कि ये बिमारी जो कि कार्थिकारियन को भी है हाला कि दोस्तों बिमारी का नाम है फीजियो थेरेपिश्ट, आप लोगों को बदा दे उसी की डाक्टर आई और कार्तिक आरियन को भी वो बिमारी है, इस पर कार्तिक के मा कहती हैं कि इसे भी जुकी फीजियो थेरेपिश्ट लगते रहते हैं, और इसे बीज दूसरी किसे साधी करने को तयार है